तू मान मेरी जा, ये जरूरी है ना, इसके बिना तो इंग्लिश का पेपर ही है नहीं ना, तू मान मेरी जा। So hello and a very very warm welcome to all my dear lovely students. मान ले मेरी जा कि इस टॉपिक के बिना इंग्लिश का पेपर नहीं है होना। Class 9th में भी आएगा, टेंथ में भी आएगा, इलेवेंथ, ट्वेल्थ, जब जब इंग्लिश का पेपर देने जाओगे ये टॉपिक सामने नजर आएगा। ऐसा क्या है भला इस टॉपिक में? तो hello and a very very warm welcome to all my dear lovely students. मेरे प्यारे बच्चों को मैं बताना चाहूंगी इस टॉपिक के बारे में बहुत सारे लोगों को अलग अलग प्री कंसीव नोशंस है। किसी को लगता है reported speech का मतलब होता है जब डायरेक्टली दो लोग बात कर रहे हो तो वो डायरेक्ट स्पीच, और कि-, किसी की चुगली कर रहा हो तो इनडायरेक्ट स्पीच। ऐसा नहीं होता है बेटा। एग्जैक्टली आपको ये पता होना जरूरी है कि reported speech होता क्या है। जब एक बंदा दूसरे बंदे से बात करता है, वो बात जब हमें किसी और को बतानी हो तब हम कैसे बताएंगे? एक तरीका है डायरेक्टली जो स्पीकर ने बोला वही वर्ड्स यूज कर लेने का, दूसरा अपनी तरफ से मिर्च मसाला लगा के बोलने का। बेटा समझिए इस बात को, ऑलवेज रिमेंबर, जब हम इनडायरेक्टली अपने वर्ड्स में कोई बात कहें तो वो reported speech कहलाएगा। क्या कहलाएगा? Reported speech. तो सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए डायरेक्ट स्पीच क्या होती है, इनडायरेक्ट स्पीच क्या होती है। इनडायरेक्ट स्पीच को ही reported speech भी कहा जाता है, ये बात याद रखिएगा। इनडायरेक्ट स्पीच को ही reported speech भी कहा जाता है। अब आपके एग्जाम में क्या होने वाला है, सबसे पहले तुम्हें ये पता होना चाहिए डायरेक्ट स्पीच क्या होती है, इनडायरेक्ट स्पीच क्या होती है। फिर आपको ये पता होना चाहिए डायरेक्ट को इनडायरेक्ट में कन्वर्ट कैसे करते हैं। ये दोनों बातें जब पता चल जाएंगी तब एग्जाम में सवाल कैसे आएंगे ये जरा बता दूं मैं आपको। तो बेटा क्या होगा ना, आपको दो लोगों की कॉन्वर्सेशन दी जाएगी, दो लड़के बात कर रहे हैं, एक लड़का एक लड़की बात कर रहे हैं, आपको उसको reported speech में कन्वर्ट करना है, पैराग्राफ में लिखना है। कभी-कभी पैराग्राफ ऑलरेडी लिखा हुआ आता है, ब्लैंक्स आ जाते हैं बीच में, आपको उन ब्लैंक्स को फिल करना है कि सही तरीके से आपको डायरेक्ट को इनडायरेक्ट में कर कर जो वहां पर मिसिंग है वो वहां पर फिल करना होगा। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग सा है ये टॉपिक, कुछ रूल्स होंगे जो फॉलो करने होंगे। बेसिकली पता तो हो ये डायरेक्ट स्पीच क्या है, इनडायरेक्ट स्पीच क्या है। गलती से भी इस टॉपिक को हल्के में लेने की गलती मत कर देना। बहुत सारे बच्चे यहाँ पर मार्क्स कटवा कर ही आते हैं, तो मैं नहीं चाहूंगी कि मेरे बच्चे ऐसी गलती करें। तो फिर जब पूजा मैम है साथ तो फिर डरने की क्या बात, आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व करने, इस टॉपिक को बढ़िया तरीके से आपके दिमाग में फिट करने आ गई आपकी प्यारी पूजा मैम। चलिए फिर शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगी ये reported speech एग्जैक्टली होता क्या है। जैसे कि मैंने कहा इनडायरेक्ट स्पीच को reported speech भी कहा जाता है। Really you need to understand when a speaker says something. मैंने आपसे कुछ कहा, यही बात आप अपनी मम्मी को बोलने गए तो दो तरीके हैं बोलने को। एक, जो मैंने बोला एज it is वैसे का वैसा बोल डाला। दूसरा, आप अपने ओन वर्ड से बात बोल रहे हो पर बात वही है, अपने ओन वर्ड्स में वही बात बोलना जो स्पीकर ने बोली, उसी को हम कहेंगे इनडायरेक्ट स्पीच। आगे बात समझ में? So once again I would like to tell you, direct और इनडायरेक्ट में सबसे बड़ा फर्क क्या है? डायरेक्ट स्पीच में exact words of the speaker are used, indirect word में, इनडायरेक्ट स्पीच में exact words of the speaker are not used. दोबारा बता देती हूँ, if we repeat the words of a person exactly as they were said to someone, जो बोला वही दोबारा बोल डाला, then it is called direct speech. ठीक है, जब हम डायरेक्ट स्पीच में बोलते हैं ना, जो भी बंदे ने बोला वो हम ऐसे कोटेशन मार्क्स में लिखते हैं। For example, Mahatma Gandhi said build your family first, nation will build automatically. पहले अपने परिवार को बनाओ तो आप दुनिया अपने आप बना लोगे। First you build your family first and then nation will build auto. सब अपने अपनी फैमिली पर फोकस करेंगे तो नेशन तो अपने आप बिल्ड हो ही जाएगा ना। कितनी प्यारी बात कही है महात्मा गांधी जी ने। मैंने एज इट इज वही बोला जो उन्होंने बोला, तो बन गया डायरेक्ट स्पीच। ठीक है, आ गई बात समझ में? ठीक है, Ravi said I am fond of tea. Ravi ने कहा मुझे चाय का बड़ा शौक है, तो जो वो बोल रहा है एज इट इज मैंने बोल दिया है। ठीक है, अब इनडायरेक्ट स्पीच में क्या होगा? If you repeat what a person said without quoting his और हर एग्जैक्ट वर्ड्स, जो बंदे ने बोला वही वर्ड्स मैं यूज नहीं कर रही, मैं वही वर्ड्स यूज नहीं कर रही हूं, तब वो इनडायरेक्ट स्पीच कहेगा। फिर हम बोलेंगे रवि सेड that, उसने पता क्या किया, that he was fond of tea, ऐसा कहा था उसने। समझ रहे हो आप? तो हम अपने ओन वर्ड्स में बात बता रहे हैं। आई बात समझ में? तो डायरेक्ट स्पीच में exact words of the speaker are used, indirect speech में exact words of the speaker are not used. जो बंदे ने बोला डायरेक्ट स्पीच में उसे हम कोटेशन मार्क्स में लिख देते हैं, और इनडायरेक्ट स्पीच में कोई कोटेशन मार्क्स नहीं होंगे, क्योंकि ऑब्वियसली यार निकाल देंगे ना, क्योंकि एग्जैक्ट वर्ड्स तो यूज ही नहीं कर रहे। आई बात समझ में? तो बेसिक डिफरेंस पता चल गया है। आई होप आप अब कभी नहीं भूलोगे। चलो बहुत ही बढ़िया भाई, आगे बढ़ते हैं। अब हमें डायरेक्ट को इनडायरेक्ट में चेंज करना पड़ेगा, बिल्कुल करना पड़ेगा। कैसे करें मैडम, बता देती हूँ। सबसे पहले वो जो कोटेशन मार्क्स है उन्हें उड़ाओगे आप ऑब्वियसली, है ना। और बेटा जब हम कहते हैं Ram said, Ravi said, Mahatma Gandhi said, said के बाद में हम कॉमा लगाते हैं और फिर कोटेशन मार्क्स में लिखते हैं जो भी बोला, तो कॉमा को भी उड़ाना पड़ेगा। So remember, remove the inverted commas, याद रहेगी ये बात। और फिर remove the comma after the reporting verb. जो रवि सेड के बाद कॉमा लगता है उस कॉमा को उड़ाना पड़ेगा। हमेशा याद रखना, डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में चेंज करते वक्त कोटेशन मार्क्स और कॉमा का हटाना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। दिमाग में हो गई बात फिट? हाँ जी, क्लियर एवरीबॉडी? यस। और बेटा जब हम बोल रहे हैं आफ्टर द रिपोर्टिंग वर्ब, अब थोड़ी टेक्निकलिटी सुनो। रिपोर्टिंग वर्ब क्या होता है पता होना चाहिए। इसे इंट्रोड्यूसिंग वर्ब भी कहते हैं। क्या कहते हैं? इंट्रोड्यूसिंग वर्ब, मतलब ये हमें इंट्रोड्यूस करता है कि बात क्या है। ठीक है, रवि सेड रवि सेड, फिर बोला जाता है क्या बोला, तो यहाँ पर बोला सेड, ये बन जाता है हमारा रिपोर्टिंग वर्ब। समझे बात को? Ravi ordered, Ravi commanded, Ravi requested, Ravi said, जो भी रिपोर्टिंग वर्ब है उसके बारे में आपको पता होना जरूरी है। यही इंट्रोड्यूस करता है कि बात क्या है। जैसे महात्मा गांधी सेड, जो कोटेशन मार्क्स में जो बोला ना, उसके आगे क्या लगता है? इंट्रोड्यूसिंग वर्ब लगता है। जिसने इंट्रोड्यूस किया, रवि सेड, सेड हमारा इंट्रोड्यूसिंग वर्ब हो गया। तो बहुत कॉमनली जो रिपोर्टिंग वर्ब यूज होता है वो है सेड। अगर सेड दे दिया है डायरेक्ट स्पीच में तो सेड के बाजू में ऐसे कॉमा लगेगा। तो आप क्या करोगे, इनडायरेक्ट में रवि सेड that, तो ये सेड के बाद वाला कॉमा हटा देंगे और हम ना दैट ऐड कर देंगे, एक सूटेबल कनेक्टर ऐड हो जाएगा वहां पे। क्या ऐड हो जाएगा? Add a suitable connector. जब भी कॉमा निकलेगा तो उसकी जगह कुछ तो आएगा, आएगा कि नहीं? तो सेड को हटाकर हम सेड that करेंगे। अगर हमें नजर आए said to, Pooja said to Rajesh, तो पूजा टोल्ड राजेश। आई बात समझ में? सेड टू की जगह क्या आ जाएगा? टोल्ड। अब आप बोलोगे मैम डायरेक्ट में टोल्ड हुआ तो, तो इनडायरेक्ट में भी टोल्ड ही रहेगा, तो इनडायरेक्ट में भी टोल्ड ही रहेगा। तो बेटा रिपोर्टिंग वर्ब का खास ध्यान रखने की जरूरत है, क्योंकि जैसे बंदे का नाम आया, जो बोल रहा है नाम आया, नाम के बाद सेड या फिर सेस या फिर से, जो भी है, आपको रिपोर्टिंग वर्ब का खास ध्यान रखना होगा। एक बार आपने कोटेशन मार्क्स उड़ा दिए, कॉमा उड़ा दिया, रिपोर्टिंग वर्ब को सही तरीके से प्लेस करना जरूरी है। रिपोर्टिंग वर्ब को सही तरीके से हम प्लेस कर देंगे, ठीक है। कॉमा हटाने के बाद उसके साथ में सूटेबल कनेक्टर ऐड हो जाएगा। याद रहेगी ये बात, नो डिफिकल्टी एट ऑल। अब हम बात करेंगे उस कोटेशन मार्क्स में जो बीच में जो डायरेक्ट स्पीच में जो बात रखी है उसे इनडायरेक्ट में कैसे चेंज किया जाए। कुछ रूल्स होंगे बच्चा लोग, कुछ रूल्स होंगे, उन सभी रूल्स को हमें डिटेल में समझना होगा। तो मेन चार बातें हैं जो आपको याद रखनी होगी। डायरेक्ट से मुझे इनडायरेक्ट में चीजें चेंज करनी है, इनडायरेक्ट में चीजें चेंज करनी है। तो जो भी चीज कोटेशन मार्क्स में लिखी है ना, कोटेशन मार्क्स में जो लिखा है उसका हमें क्या करना है, ध्यान से देखिएगा। कोटेशन मार्क्स में जो लिखा है उसके साथ क्या करना है। चार रूल्स है। पहले टेंस, चेंज इन टेंस, फिर change in pronoun, change in modals, change in expression of time and place. बहुत ही ज्यादा इजी है, डरने की बात नहीं है बेटा। जिस टेंस में दे रखा होगा ना, जो ये बातें जो कोटेशन मार्क्स में लिखी है उसके टेंस को कैसे बदलना है, कब बदलना है कब नहीं बदलना है, विद एग्जाम्पल्स बताऊंगी, चिंता मत करो। ज्यादातर बच्चों को इसी में दिक्कत होती है, तो इसमें मैं हर टेंस का एग्जाम्पल आपको बताऊंगी। ओके, प्रोनाउंस, प्रोनाउंस मतलब नाउन की जगह लेने वाले प्रोनाउंस, तो वो कैसे बदलेंगे वो आपको बताऊंगी मैं। और फिर बारी आएगी मॉडल्स, विल क्या बन जाएगा, शेल क्या बन जाएगा, कैन क्या बन जाएगा, तो मैं आपको मॉडल्स कैसे चेंज होंगे वो भी बताऊंगी। और फिर आखिर में कुछ एक्सप्रेशंस होते हैं बेटा टाइम और प्लेस के, जैसे कि मैं कहूँ नाउ, अब नाउ नाउ ही थोड़ी रहेगा, डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में होंगे तो नाउ देन बन जाएगा। अगर लिखा है बिफोर तो बिफोर एगो बन जाएगा, एगो बिफोर। समझो इन बातों को आप। डायरेक्ट स्पीच में जो वर्ड्स है, कुछ एक्सप्रेशंस होंगे जो टाइम बताते हैं, प्लेस बताते हैं, उनका आपको को खास ध्यान रखना है। तो डिटेल में सभी बता देंगे, कुछ एग्जाम्पल्स दे देंगे, फिर आप अच्छे से प्रैक्टिस कर लोगे तो फिर बात बन जाएगी, आया ना। चलिए फिर शुरुआत करते हैं। सबसे पहले चेंज इन टेंस की बात करते हैं, ठीक है। REPORTED SPEECH हमें लाना है तो अब उसे टेंस को कैसे चेंज करें। देखो, इफ द रिपोर्टिंग वर्ब, हम यहाँ बात कर रहे हैं रिपोर्टिंग वर्ब की, इज इन प्रेजेंट और फ्यूचर टेंस। अगर रिपोर्टिंग वर्ब प्रेजेंट टेंस में या फ्यूचर टेंस में, तो उसका कुछ नहीं बिगड़ना, there is no change in the tense of reported speech. देखो, she says he is not here, she says that he is not there. समझ रहे हो आप, ये सेस हमेशा सेस ही रहा, देखा आपने, क्योंकि ये जो रिपोर्टिंग वर्ब है ना, ये प्रेजेंट टेंस में है। किसमें है? प्रेजेंट टेंस में। ये बात जरूर याद रखना, ये जो रिपोर्टिंग वर्ब है अगर प्रेजेंट टेंस में हो या फ्यूचर टेंस में, वो एज इट इज वैसा ही रहेगा। She says he is not here, she says that he is not here. समझ रहे हो बात को आप? क्लियर एवरीबॉडी? मैं आपको यहाँ पर सिर्फ रिपोर्टिंग वर्ब का बताने वाली हूँ। यहाँ she will say Tom drives a car, will say, she will say that. देख रहे हो, कॉमा निकला, सूटेबल कनेक्टर ऐड हो गया। बट मैं आपको रिपोर्टिंग वर्ब के बारे में बता रही हूँ कि अगर प्रेजेंट टेंस में है तो प्रेजेंट ही, फ्यूचर टेंस में तो फ्यूचर, उसको बदल नहीं सकते आप, ठीक है। ये बात याद रहेगी, सबसे जरूरी बात है बेटा। अब आगे डिटेल में आपको मैं बातें बताती हूँ। अगर रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट टेंस में हुआ तो, जैसे कि सेड टू, सेड सेस नहीं है, सेड है, तो देखो मैंने कहा था ना said to, John said to Jim Sam studies regularly, John told Jim. ये रिपोर्टिंग वर्ब के रूल्स पता होने बहुत जरूरी है बेटा। ये सेड टू क्या बन जाएगा? टोल्ड, ठीक है। देखिएगा, if reporting verb is in past tense and tense of reporting space speech is changed as follows. देखो कैसे बदल रहा है, आ रही है बात समझ में? ओके, देखो, Chappell said to Sachin Dravid is playing football, Chappell told Sachin that Dravid was playing football. आई बात समझ में बेटा? हाँ या ना? ठीक है, चीजों को समझना होगा आपको, बहुत जरूरी है। I hope it's clear to all of you now, ठीक है। If reported speech is in past tense then tense of reported speech अपने आप आपको उसको चेंज करते हुए जाना है, ठीक है। डिटेल में हम चीजों को अब समझेंगे, ज्यादा एग्जाम्पल्स देखेंगे तो बात बनेगी। डायरेक्ट को इनडायरेक्ट में करना है तो पहला रूल मैंने आपको क्या बताया, रिपोर्टिंग वर्ब का ध्यान रखो। सेड टू अगर है तो टोल्ड हो जाना चाहिए, हुआ कि नहीं? यहाँ पर सेड टू है तो टोल्ड हो गया है, किसने किसको क्या बोला कर दिया। फिर जो कोटेशन मार्क्स में है उसका ध्यान रखना है। कोटेशन मार्क्स में जो है सैम स्टडीज लिखा है, स्टडीज क्या बन जाएगा? स्टडीड बन जाएगा। स्टडीज क्या बन जाएगा? स्टडीड बन जाएगा। Whereas here Dravid is playing, Dravid was playing football. आ रही है बात समझ में? ठीक है, इसी हिसाब से हमें आगे बढ़ना होगा। और अगर हम बात करें, हमें यहाँ पर मिला सिंपल पास्ट, तो उसे हम पास्ट परफेक्ट में देखो कैसे चेंज करेंगे। John said Jim went to USA, John ने कहा, तो सेड दिखा पहले रिपोर्टिंग वर्ब को देखो, कॉमा उड़ा दो, सेड that कर दिया, John said that Jim went to USA. तो ये वेंट टू को, वेंट को क्या करें, हैड गॉन टू यूएसए। तो सिंपल पास्ट क्या बन गया यहाँ पर, पास्ट परफेक्ट बन गया है। सिंपल पास्ट क्या बन गया है, पास्ट परफेक्ट। वही अगर पास्ट कंटिन्यूस है तो देखो, she said her sister was sleeping, she said that her sister had been sleeping, ING ING तो रहा, ठीक है, past continuous past perfect continuous में चेंज हो गया। तो बेटा ये एग्जाम्पल्स के साथ ही आप पता कर पाओगे, समझ रहे हो, आपको प्रेजेंट है तो पास्ट में कर दिया, बट जरूरी ना हर सिर्फ प्रेजेंट में हो। देखो आपको चीजों को बड़ा ध्यान से चीजों को करना होगा, ठीक है। और एक एग्जाम्पल देखो, no change in past perfect and past perfect continuous, ठीक है। पापा said Johnny had eaten sugar, Johnny had eaten, Johnny had eaten as it is. Past को और कितना पास्ट कर लेगा, तो नहीं कर सकते कुछ भी। प्रेजेंट को पास्ट कर सकते हो, है ना, सिंपल प्रेजेंट है तो सिंपल पास्ट कर लो, ठीक है। बट जब पास्ट ही है तो पास्ट को पास्ट कैसे नहीं करेंगे, है ना। तो इस हिसाब से आपको समझना होगा, पास्ट परफेक्ट और पास्ट कंटिन्यूस में कोई चेंज नहीं होगा, ठीक है। I hope it is clear. Simple past past perfect में हो जाएगा, past continuous past perfect continuous में हो जाएगा। क्लियर? तो I hope ये चेंजेस देख लिए, एग्जाम्पल समझ में आ गए हैं। चलो बहुत ही बढ़िया, आगे बढ़ो, ठीक है। जितने आप प्रैक्टिस करोगे उतना आपका फायदा होता चला जाएगा। I hope रिपोर्टिंग वर्ब की बात समझ में आ गई है, ठीक है। जो reported speech में जो है उसको टेंस का जब हम बदलेंगे तो हम कैसे बदलेंगे मैंने आपको बता दिया है, हाँ या ना, नो डिफिकल्टी एट ऑल ना। चलिए अब हम बात करेंगे अगले रूल्स की, change in person of pronoun. First person, second person, third person होते हैं ना प्रोनाउंस में, उनका क्या किया जाए। जितने एग्जाम्पल देखोगे उतने फायदे होंगे। देखो फर्स्ट पर्सन प्रोनाउंस क्या क्या होते हैं, I, me, mine, we, us, our, ourselves. जो भी मेरा, मेरा, हमारा, जब हम फर्स्ट पर्सन की बात करते हैं तब हमें ध्यान से उन्हें बदलना पड़ेगा। कैसे बदले? Based on the number, person, as per the person, number and gender of the subject of reporting verb. आपको देखना पड़ेगा कि जिसके बारे में बात हो रही है, पर्सन, नंबर, जेंडर, इन चीजों का ध्यान रखो। देखो we shall help our friends, we क्या बन गया, प्लूरल है, दे बन गया। They would help our friends, our क्या बन गया यहाँ पर, देयर फ्रेंड्स बन गया। क्या बन गया, आवर बन गया है देयर, देयर फ्रेंड्स, ठीक है। तो आप यहाँ पर रूल के हिसाब से ध्यान दो, ठीक है, रूल के हिसाब से ध्यान दो। और अगर हम बात करें सेकंड पर्सन प्रोनाउन क्या क्या होते हैं, you, your, yours, yourself, yourself, तू, तेरा, तुम्हारा, ठीक है। देखो she told us, sorry she said to us you are intelligent, you are intelligent, क्योंकि यहाँ पर अस है ना, अस है ना, इसीलिए देखो यहाँ पर वी आ गया। She told us that we were intelligent. The teacher said to the students, you have passed with good marks. The teacher students said, told the students that they had passed. You कैसे दे बन गया, देखा आपने, आई बात समझ में? यू यहाँ पर वी बन गया। तो मैंने पूरी तरीके से यहाँ पर she said to us, यहाँ पर the teacher said to the students.
यहाँ से मैंने देख के डिसाइड किया कि मुझे चीज़ों को कैसे चेंज करना है। Clear everybody? No difficulty ना? चलो बहुत बढ़िया, आगे बढ़ो। थर्ड पर्सन में कोई चेंज नहीं होगा, ठीक है। देखो she is a good student, she was a good student, she को शी ही रखना पड़ेगा और कुछ हम नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो आपको ये बड़े ध्यान से रखना है, ठीक है। तो और भी मैं डिटेल में आपको एक टेबल दिखा देती हूँ ताकि आपको दिक्कत ना हो। वो एक टेबल मैं आपको दिखा दूंगी पर्सनल प्रोनाउंस का कि कौन से कौन से चीज़ों को आपको चेंज करना है, ठीक है। उससे पहले एक बार एक चीज़ और डिस्कस की जाए, वो है चेंज इन मॉडल्स। मॉडल्स में चेंज क्या होगा? तो चेंज इन मॉडल्स की अगर मैं बात करूँ बेटा, तो देखना विल बन जाएगा वुड, शल बन जाएगा शुड। देखो students can go home, can बन जाएगा could, students could go home, okay. अगर विल लिखा है तो वो वुड बन जाएगा, शल लिखा है तो शुड बन जाएगा, कैन लिखा है तो कुड बन जाएगा, ठीक है। और जैसे कि यहाँ पर मैंने देखा कैन कुड बना, और अगर ऑलरेडी डायरेक्ट स्पीच में ही would, should, could, might, ought ये नजर आए तो ये एज इट इज रहेंगे, इनका कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता, वो वैसे ही रहेंगे, वो वैसे ही रहेंगे। समझ रहे हैं बात को हम? तो वुड अगर है तो वुड ही रहेगा। So remember this thing, this is very important, इसको कुछ बदलने मत निकल पड़ना आप, ठीक है। वुड है तो वुड ही रहेगा, उसको विल मत कर देना, ठीक है। और एक बात करें, अगर मोस्ट नजर आए आपको, most can be change to had to. अब मोस्ट को मोस्ट की तरह भी यूज कर सकते हैं, बट अगर हैड टू लिखा तो भी गलत नहीं होगा। We said the criminals must be, sorry, the criminals must be punished. क्या लिखा है यहाँ पर? The criminals must be punished. वही मैं सोचूं मोस्ट क्यों लिखा है, ये है मस्ट बेटा, must. The criminals must be punished. The criminals must be punished. We said that the criminals had to be punished. आप मस्ट बी पनिश्ड भी लिख सकते हो। आ गई बात समझ में? ठीक है, एक लेटर की गलती देखो कितना फर्क बदल देती है बेटा। तो be very careful while writing. You को ओ कर दिया तो वर्ड का मतलब ही बदल गया, है ना। सो यहाँ पर मोस्ट नहीं बल्कि मस्ट था। It's clear now, no difficulty at all, ठीक है। तो कुछ एक्सेप्शंस भी मैं आपको बताती चलती हूँ जैसे जैसे आगे बढ़ रहे हैं हम लोग। कैन का कुड होगा, विल का वुड होगा, शल का शुड होगा, मे का माइट हो जाएगा। बट इतना जरूर ध्यान रखना कि जो हमारे मॉडल्स है जैसे कि वुड, शुड, कुड, ऑट, ये एज इट इज रहेंगे, और जो अगर मस्ट नजर आए तो वो हैड टू बन सकता है। आगे बढ़िए, change in some expressions of time, मैंने बोला था ना, change in expression of time and place, change in expressions of time and place depending on the situation आप करोगे बेटा। जैसे कि मैं यहाँ कहूँ दिस, आपके हाथ में है वो, दिस बन जाएगा दैट, दीज बन जाएगा दोज, लास्ट वीक बन जाएगा द प्रीवियस वीक, हियर बन जाएगा देयर, नाउ बन जाएगा देन, टुडे क्या बनेगा that day, yesterday becomes the day before या फिर द प्रीवियस डे। तो बेटा ये एक्सप्रेशंस का पता होना बहुत जरूरी है, ठीक है। आपको नाउ क्या बनेगा देन पता होना चाहिए, जैसे जैसे सेंटेंसेस यूज करोगे आपको पता चलता चला जाएगा, ठीक है।
एगो, एगो बन जाएगा बिफोर, क्या बन जाएगा? बिफोर। तो इस हिसाब से आपको आगे बढ़ना होगा। आई होप इट्स क्लियर। देखो एगो क्या बन गया? बिफोर। आपको याद होना बहुत ज्यादा जरूरी है, बहुत बच्चे भूल जाते हैं। कम बन जाएगा गो, दस become so, last week becomes the previous week, tomorrow becomes the next day, the following day, the coming day, ऐसे। नेक्स्ट मंथ क्या बन जाएगा? The following one, the coming month. बता रही हूँ ना मैं, इस हिसाब से आपको पता होना चाहिए। एक्सप्रेशंस का चेंज हमें आना चाहिए। अब आप बोलेंगे मैम इतनी चीज़ें कैसे याद रखें? बेटा जैसे जैसे प्रैक्टिस करोगे ना, अपने आप चीज़ें याद हो जाती हैं, अपने आप चीज़ें याद हो जाएंगी, डरना नहीं है। आप ऑलरेडी प्रैक्टिस कर रहे होगे, करना चाहिए, और अगर नहीं कर रहे तो एग्जाम्स टाइम में बेटा कर लो। REPORTED SPEECH के जितने क्वेश्चंस प्रैक्टिस करोगे उतना कॉन्फिडेंट फील करोगे। ज़्यादा मुश्किल ये है नहीं, लोग इसको मुश्किल बना देते हैं क्योंकि ये प्रैक्टिस नहीं करते। बस इतना ही है। डायरेक्ट से इनडायरेक्ट चेंज करते वक्त रिपोर्टिंग वर्ब का ध्यान रखना है। कॉमा उठ जाएगा, कोटेशन मार्क्स उठ जाएंगे, जैसे ही कॉमा उठा तो सूटेबल कनेक्टर ऐड करना पड़ेगा। फिर आप टेंस का ध्यान रखो, प्रोनाउन का ध्यान रखो, जो एक्सप्रेशन है उसको बदल दो और बात बनेगी। प्रोनाउन का भी खास ध्यान रखना, ये सारी चीजों का ध्यान रखोगे तो एक डायरेक्ट स्पीच का सेंटेंस इनडायरेक्ट में चेंज हो जाएगा। तो अब एग्जाम में क्या आएगा? तो एग्जाम में जो आएंगे वो है बेटा कमांड्स, रिक्वेस्ट, स्टेटमेंट्स और क्वेश्चंस। ये सब डायरेक्ट स्पीच में ऐसे होंगे। कमांड कर दिया, could you get me a glass of water, है ना, रिक्वेस्ट कर दिया, she said could you get me a glass of water, statement pass कर दिया कि भाई यूनिवर्स में ऐसे होता है वैसे होता है, कोई भी स्टेटमेंट पास कर दिया उसको कैसे चेंज करना है, कुछ चीजें बदली नहीं जा सकती। इंडिया गॉट इंडिपेंडेंस इन 1947, ये ऐसे का वैसा ही रहेगा, उसको बदला नहीं जा सकता। तो आपको ये भी चीजें पता होनी चाहिए। क्वेश्चंस होंगे, इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस होंगे जिन्हें आपको अगर क्वेश्चन मार्क यहाँ पर है तो आप कैसे उसको चेंज करोगे क्वेश्चन को, ठीक है। तो ये आपको आनी चाहिए, कमांड्स, रिक्वेस्ट, स्टेटमेंट्स, क्वेश्चंस, ये चारों आपके सिलेबस में है। बट आपको एक बात समझनी होगी, कभी भी आपको एक सेंटेंस डायरेक्ट स्पीच में देके ये नहीं बोलेंगे इसको इनडायरेक्ट में चेंज करो, वो जमाना गया अभी। आपको पैराग्राफ दिया जाएगा, आपको दिमाग लगा के उसको चेंज करके फिर लिखना पड़ेगा, ठीक है। कॉन्वर्जेशंस दी जाएंगी। अब आप बोलोगे मैम कैसे होगा ये सब, एग्जाम्पल्स देखो। Jacob said I read this book last month, उसने एक स्टेटमेंट पास किया कि मैंने लास्ट मंथ ये बुक पढ़ी। तो जैकब सेड क्या किया मैंने, सबसे पहले कॉमा को उड़ाया, दैट लगा दिया, कोटेशन मार्क से उड़ा दिया, आई क्या बन गया, ही बन गया। ही रेड दिस बुक क्या बन गई, दैट बुक बन गई। लास्ट मंथ क्या बन गया, द प्रीवियस मंथ बन गया। इजी है कि नहीं? आप सेंटेंस के सारे रूल्स आप फॉलो कर रहे हो कि नहीं? सबसे पहले रिपोर्टिंग वर्ब को देखा, सेड क्या बन गया, सेड दैट बन गया, क्योंकि मैंने यहाँ पर कॉमा उड़ा दिया इसलिए दैट लगाया यहाँ पे, ठीक है। अब I read this book, pronoun I क्या बनेगा, ही बन जाएगा, दिस बुक बन जाएगी that book, change of expression, this क्या बन गया, दैट। लास्ट मंथ क्या बन गया, द प्रीवियस मंथ। आ रही है बात समझ में बेटा? I hope no difficulty at all. और देखो, Mary said I will meet Tom this evening, Mary ने कहा कि मैं इस हफ्ते टॉम को, इस शाम को टॉम को मिलने वाली हूँ। तो मेरी सेड क्या बन जाएगा, इस कॉमा को हटाओ, दैट लगाओ, मेरी सेड दैट. आई क्या बन जाएगा, ही नहीं बनेगा, शी बनेगा, क्योंकि ये लड़की है। शी विल क्या बन गया, would. She would meet Tom this evening बन जाएगा दैट इवनिंग। देख रहे हो, आ रही है बात समझ में? हम्म, Marshal said to Ricky, I can not go with you till next Monday. उसने कहा मैं नहीं जा सकता आपके साथ नेक्स्ट मंडे तक। तो यहाँ पर देखो सेड टू क्या बन जाएगा, रिपोर्टिंग वर्ब मैंने सेड टू देखा तो टोल्ड बनी है। मार्शल टोल्ड रिकी, क्या बोला, ये कॉमा उठ गया, सूटेबल कनेक्टर ऐड हो गया that I can not go without with you till next Monday. I क्या बन गया, he, he can not go, could not go, can क्या बन जाता है, कुड, ठीक है, could not go with you, you क्या बन गया यहाँ पर, with him, till the next Monday को क्या बन जाएगा, टिल द फॉलोइंग मंडे। सारे रूल्स को फॉलो करते चलोगे तो बड़ी आसानी से चीजों को कर पाओगे, आपको दिक्कत नहीं होगी। बट अगर गड़बड़ कर दी तो काफी प्रॉब्लम्स आपको आ सकती हैं। कुछ एक्सेप्शंस भी मैं आपको दिखाती हूँ। देखो आपको ध्यान रखना होगा जब यूनिवर्सल ट्रूथ होते हैं, क्या होता है यूनिवर्सल ट्रूथ, कुछ नहीं बदला जा सकता। Honesty is the best policy, इसको क्या तुम प्रेजेंट पास्ट फ्यूचर में करोगे, जो है वही है। Honesty is the best policy, बस क्या किया, सेड के बाद का कॉमा हटा के दैट लगा दिया, बस बाकी एज इट इज सब सेम है। देख रहे हो आप। तो कभी कभी क्या होता है बेटा, जरूरी नहीं कि हर चीज को बदला जाए, कुछ चीजें ऐसी होती है जो बदलनी नहीं है, ठीक है। एक और सेंटेंस देखो, my father said India got its freedom in 1947। बिल्कुल सही बात है भाई, इंडिया को फ्रीडम 1947 में मिली, आपके पापा ने बताया। तो माय फादर सेड दैट, क्या हुआ, India got its freedom in 1947, India got its freedom in 1947। आ रही है बात समझ में, एनी डिफिकल्टी ना? तो बेटा हर तरह की चीजें अपने को पता होनी चाहिए, जितनी प्रैक्टिस करोगे उतना आपको फायदा होता चला जाएगा। समझ रहे हो कि नहीं बात को, ठीक है। तो reported speech में बेटा खास ध्यान जो अपने को रखना है वो ये है, सबसे पहले, सबसे पहले कौन किससे क्या कह रहा है अपने को देखना है, ठीक है। कभी कभी क्या होता है, Ravi said to Rajesh, Ravi said to Rajesh, Ravi said to Rajesh. कई बार क्या होता है, किसने किसको बोला ये नहीं दे रखा होता, तो सेड टू अगर दे रखा है तो हम क्या कर देंगे, टोल्ड। कभी कभी ये नहीं दे रखा हो, जैसे कि रवि सेड, रवि सेड ऐसे बोल के जो उसने बोला वो लिख दिया, समझ रहे हो बात को, रवि सेड जो उसने बोला वो लिख दिया। अब बेटा आपको समझना होगा कि जब ऐसी सिचुएशन हो तो क्या बन जाएगा, रवि सेड ऐसे ही रहेगा, ये हम हटा के दैट लिख देंगे, रवि सेड दैट, ओके। अगर यहाँ पर सेड टू हो तो टोल्ड हो जाएगा, सेड हो तो सेड दैट हो जाएगा, और अगर डायरेक्ट में ही टोल्ड हो तो फिर वो टोल्ड ही रहेगा। ये बात आ गई समझ में। तो सबसे पहले आपको बेटा रिपोर्टिंग वर्ब का ध्यान रखना होगा, रिपोर्टिंग वर्ब का ध्यान रखना होगा। जैसे कि अगर तुम देखोगे प्लीज, यहाँ पर लिखा है प्लीज, तो रिपोर्टिंग वर्ब रिक्वेस्टेड बन सकता है, ठीक है। अगर सवाल पूछ रहे हो तो इंटेरोगेटेड बन सकता है, समझ रहे हो आप। आपको यहाँ पर देखना है इस सेंटेंस को पढ़ के कि हो क्या रहा है, उस हिसाब से रिपोर्टिंग वर्ब सेलेक्ट करो। तो रिपोर्टिंग वर्ब क्या हो सकता है, ये तो हो ही सकते हैं, साथ में रिक्वेस्टेड, Interrogated, enquired, ordered. आपको ये पढ़ के समझ आ जाएगा कि रिपोर्टिंग वर्ब क्या चूज करना है। सेड है तो आराम से सेड रख लो, सेड टू है तो टोल्ड कर लो, टोल्ड है तो टोल्ड ही रख लो। बट अगर आपको कुछ सेंटेंसेस पढ़ के पता चल जाएगा वो रिक्वेस्ट कर रहा है क्या, प्लीज लिखा है तो रिक्वेस्ट हो जाएगा, क्वेश्चन मार्क दिखवा रहा है तो इंक्वायर, इंट्रोगेटेड हो सकता है। और अगर आपको लग रहा है कि ऑर्डर दे रहा है तो ऑर्डर्ड लिख सकते हो, कमांडेड लिख सकते हो। आई बात समझ में? तो इस हिसाब से आपको रिपोर्टिंग वर्ब को चुनना होगा। एक बार रिपोर्टिंग वर्ब चुन लिया, फिर आगे की बात क्या होगी, जब कोटेशन मार्क्स हट जाएंगे, सूटेबल कनेक्टर ऐड हो जाएगा, फिर आपको डायरेक्ट स्पीच में जो दे रखा है उसको इनडायरेक्ट स्पीच में चेंज करना है। कैसे करेंगे? हमारे रूल्स, टेंस का ध्यान रखना है, प्रोनाउन का ध्यान रखना है, रखेंगे ना, प्रोनाउन का ध्यान रखना है। और फिर इतना ही नहीं, हमें चेंज इन एक्सप्रेशंस का भी ध्यान रखना होगा। जैसे कि नाउ बन जाएगा देन, एगो बन जाएगा बिफोर, टुमारो बन जाएगा the coming day, the following day, ऐसे येस्टरडे बन जाएगा द प्रीवियस डे। ओके, तो इस हिसाब से आपको चलना होगा, एक्सप्रेशंस का ध्यान रखना है। और अगर मॉडल्स आ गए, विल बन जाएगा वुड, कैन बन जाएगा कुड, शेल बन जाएगा शुड। समझ रहे हो कि नहीं बात को? इस प्रकार से आपको आगे बढ़ना होगा। अब आपके मन में सवाल आएगा, मैम बाकी सारे तो रूल हम देख लेंगे, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, अगर जैसे कि क्वेश्चन आ गया तो क्या करें? क्वेश्चन आ गया तो क्या करें? Which film are you watching, which film are you watching. बेटा जब भी डब्ल्यू एच वर्ड दिखेगा, क्या दिखेगा? डब्ल्यू एच वर्ड, ठीक है, डब्ल्यू एच फैमिली का कोई भी वर्ड अगर आपको दिखे तो क्वेश्चन मार्क होगा एट द एंड। तो आप बोलेंगे मैम उसको कैसे करें? क्वेश्चन मार्क को हटाने के लिए डब्ल्यू एच वर्ड को नहीं हटाना है, बल्कि डब्ल्यू एच वर्ड वही रहेगा। It will act as a connector, it will act as a connector, it will act as a connector. फिर आप बोलोगे मैम क्वेश्चन मार्क कैसे हटेगा? क्वेश्चन मार्क हटाने के लिए बेटा सब्जेक्ट वर्ब ऐसे होता है ना generally, I will play, verb को सामने कर देते हैं और सब्जेक्ट को पीछे कर देते हैं इंट्रोगेटिव सेंटेंस में, विल आई, ठीक है। तो ये याद रखना, वर्ब और सब्जेक्ट की प्लेसमेंट बदल जाती है इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस को डायरेक्ट को इनडायरेक्ट में चेंज करते वक्त। ये खास हिंट है, टिप है जो मैं आपको देना चाह रही थी, ठीक है। ये ट्रिक याद रखना, ये ट्रिक आपको याद रखनी है, ठीक है। ये इंटरचेंज, इंटरचेंज सब्जेक्ट वर्ब की जो प्लेसमेंट है उसको आपको इंटरचेंज करनी है ऐसी जैसे कि मैंने आपको बताया, ये आगे आ जाएगा वो पीछे चला जाएगा, ठीक है। तो I hope आप समझ गए हो। तो यहाँ पे डब्ल्यू एच वर्ड जो होगा वो ना एक कनेक्टर का काम करेगा। अब आप बोलोगे इंट्रोगेटिव सेंटेंस है बिना डब्ल्यू एच फैमिली के वर्ड के, तो क्या करें? तब आप जो कनेक्टर ऐड करोगे ना, तब आप जो कनेक्टर ऐड करोगे वो होगा इफ या फिर वेदर। क्या होगा? इफ या फिर वेदर। ये बात आपको याद रखनी है, ठीक है। आई होप इंटरोगेटिव सेंटेंसेस की खास बात मैंने आपको बता दी है। बच्चों को इसी में ज्यादा दिक्कत होती है, इस टिप्स के भरोसे बात बन जाएगी। बाकी अगर हम बात करें Imperative sentences, exclamatory sentence, सबका आपको रिपोर्टिंग में आपको ध्यान रखना है, बाकी रूल सब सेम होंगे। इंटेरोगेटिव सेंटेंस में ये बात आपको खास ध्यान रखनी है। अगर डब्ल्यू एच फैमिली का वर्ड है तो तो वही एज इट इज रहेगा, कनेक्टर का काम करेगा। अगर डब्ल्यू एच फैमिली का वर्ड नहीं है, येस और नो क्वेश्चंस होते हैं, जैसे कुछ आंसर्स होते हैं तो डब्ल्यू एच फैमिली वर्ड से शुरू नहीं होते, तब आप कनेक्टर ऐड करोगे इफ या फिर वेदर, ठीक है, इफ या फिर वेदर। जरूर नहीं हर बार हो ना व्हाट इज योर नेम। अब एक और सवाल है, विल यू कम, अब क्या करोगे आप? ऐसे सेंटेंसेस में आपको ये काम करना है, वेदर शी वुड कम, ऐसे बन जाएगा वो। आई बात समझ में? तो I hope it is clear now. तो बेटा जितनी प्रैक्टिस करोगे उतना आपका फायदा होगा। तो पूरा खेल ही है प्रैक्टिस का। वो जमाना गया जब आपसे बोला जाए था एक डायरेक्ट स्पीच दो, उसको इनडायरेक्ट में कन्वर्ट करो। अब वैसा नहीं आएगा पेपर में। ये रूल सब दिमाग में रखने होंगे आपको। क्या होगा ना, दो तरीके से पूछ सकते हैं, राम और श्याम के बीच में कॉन्वर्जेशन है, आपको ऐसे ऐसे दी दी जाएगी कॉन्वर्जेशन, और फिर ना इसी कॉन्वर्जेशन को डायरेक्ट से इनडायरेक्ट में करके ऑलरेडी सब कुछ लिख दिया है, ऑलरेडी सब कुछ लिख दिया है, बीच बीच में कुछ गैप्स हैं, आपको वो गैप्स फिल करने हैं, वन मार्क ईच आपको ऐसे करना पड़ेगा। आई बात समझ में? तो ऐसे आपको दिया जा सकता है reported speech पेपर में। कभी कभी कॉन्वर्सेशन भी नहीं देते हैं, अपने आप ही करना पड़ता है। तो आपको एग्जाम में पूछने के ज़्यादातर चांसेस ऐसे ही होंगे। एक पैराग्राफ में कुछ ब्लैंक्स हैं, आपको reported speech में कन्वर्ट करने के बाद वहां पर क्या आएगा ये दिमाग लगाकर वहां लिखना होगा। तो इसके लिए जितनी प्रैक्टिस करोगे उतने ज़्यादा आप कंफर्टेबल फील करोगे। आई बात समझ में? I hope now you are clear with all these things. ठीक है, आपको प्रॉपरली चीज़ों को समझना है, प्रैक्टिस करना है, बेसिक रूल्स, बेसिक मुद्दा, बेसिक आइडिया मैंने आपके दिमाग में कर दिया है फिट। बाकी थियरी को पढ़ो और प्रैक्टिस करते चले जाओ, प्रैक्टिस करते चले जाओ। सो अब हम मिलेंगे अगले लेक्चर में, तब तक के लिए तू मान मेरी जा, प्रैक्टिस जरूरी है। ठीक है, take care, till then, bye bye.